हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें।
दोस्तों, मैं Dr. Darbesh आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। आज दोस्तों मैं आपको करेले के बारे में ऐसी जानकारी देना चाहता हूं जो हम सबके सेहत के साथ जुड़ा हुआ है और हम अगर अस्पताल से दूर रहना चाहते हैं, खास करके कैंसर और DIABETES जैसे बीमारी से बचना चाहते हैं, तो इसका भरपूर इस्तेमाल करें। और टेक्निकलिटी इसका कैसा है और किस तरीके से इसकी इस्तेमाल करें तो बीमारी से आप दूर रह सकते हो, इसके बारे में अभी आपको जानकारी देता हूं। दोस्तों, सबसे बड़ी बात है कि जानना जितना इम्पोर्टेंट है उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है कि आप इसको अपने निजी जीवन में अमल में लाते हो या नहीं लाते हो। दोस्तों, karela स्वाद में भले ही जितना भी कड़वा हो, लेकिन सेहत के लिए ये किसी टॉनिक से दोस्तों कम नहीं होता है। करेले में ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो कि हमारे लिए बहुत ही लाभदायक होता है और हमारे हेल्थ के लिए ये किसी भी मेडिसिन से बेहतर दोस्तों काम करता है, खास करके जिनको DIABETES यानी मधुमेह की बीमारी है। इसके सेवन या इसका जूस पीने से कई बीमारियों का संभावना जो हमारे शरीर में है यानी संभावनाओं को ख़त्म ही किया जा सकता है। दोस्तों, इससे बहुत ही दवाइयों में बड़े-बड़े कंपनियों ने इस्तेमाल करते हैं और ख़ास करके आयुर्वेदिक दवाई में इसको तो अमृत माना जाता है। दोस्तों, मेरा कहने का मतलब यह है कि आप हर वो घरेलू चीज़ को इस्तेमाल करें और घर से दवाई को दूर फेंकें। टाइप टू DIABETES के मरीज के लिए करेले का जूस पीना बहुत ही दोस्तों लाइफ लाभकारी है। इंसुलिन की उचित मात्रा में ना होने के कारण शरीर में ब्लड शुगर बढ़ने के कारण आप टाइप टू DIABETES से पीड़ित होते हो। इसलिए करेले का जूस जो है, अगर आप उसको हमेशा सुबह सुबह लेते हो तो ब्लड शुगर लेवल आपका कंट्रोल में रहता है। DIABETES के रोगियों को एक चौथाई कप करेले का रस में इतना ही गाजर का रस मिलाकर पीना चाहिए और ख़ास करके विंटर में तो इसका लाभ बहुत ही ज़्यादा है। इससे ब्लड शुगर का लेवल धीरे-धीरे कम होने लगता है और आप जो बाहरी इंसुलिन ले रहे हो, चाहे मेडिकेशन के माध्यम से हो चाहे इंजेक्शन के माध्यम से हो, वो धीरे-धीरे कम हो जाता है। खून की कमी को भी दोस्तों ये दूर करता है। महिलाओं में हीमोग्लोबिन की समस्या बहुत ही आम बात है, लेकिन आयरन से भरपूर सब्जियों का सेवन करना सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है।
दिन में एक बार अगर करेले की सब्जी या फिर उसका जूस उस महिलाओं को मिल जाता है जिनकी हीमोग्लोबिन लेवल बहुत ही कम रहता है, यानी बिलो टेन रहता है, वो अगर इसका इस्तेमाल करती हैं तो दोस्तों फायदा होना तय है। हीमोग्लोबिन धीरे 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 अपने लेवल पर पहुंच जाता है। साथ साथ खून दोस्तों साफ होता है। जिनको स्किन की प्रॉब्लम है, स्किन में एलर्जी हमेशा रहता है, स्किन में अलग अलग तरीके की समस्या होती है, उनके लिए रामबाण उपाय है। बस आपको रेगुलर अप्लाई करनी है, रेगुलर अमल में लानी है और रेगुलरिटी को दोस्तों मेंटेन करनी है। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, कैंसर जैसे बीमारियों से लड़ने के लिए करेला बहुत ही लाभकारी है दोस्तों, बहुत ही सहायक होता है। इसका जूस पीने से और इसके गुद्दे को पानी में उबाल कर पीने से कैंसर जैसी भयानक बीमारी की संभावना काफ़ी हद तक दोस्तों कम हो जाती है। इवन अब दोस्तों जिनको पथरी का बीमारी है, किडनी स्टोन वगैरह है, तो उनके लिए भी दोस्तों ये बहुत ही लाभकारी है। पथरी के रोगियों को दो करेले का रस, छोटा छोटा करेला दो या फिर बड़ा वाला एक रस को पीने से, या फिर करेले की सब्जी सीधे इसको उबाल के अगर आप बिना नमक बिना मसाले के अगर आप इसको लेते हो तो धीरे धीरे पथरी गल कर बाहर दोस्तों निकल जाता है। 20 ग्राम करेले के रस में शहद मिलाकर पीने से पथरी गल कर आपका पेशाब के रास्ते में निकल जाता है। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका कब पथरी बाहर आ गया। ऐसा दोस्तों कई बार हमने देखे हैं। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि हम इसको अपने जीवन में किस तरीके से अप्लाई करते हैं ये हम पे निर्भर करता है। बताना मेरा दोस्तों जिम्मेदारी है। जिन्हें भूख की कमी है और उन्हें भूख होता ही नहीं है, खाना खाने को मन नहीं करता है, अरुचि होती है, वोमिटिंग लगती है, उल्टी हमेशा लगता है, पेट में कुछ भी अंदर लेने को मन नहीं करता, ऐसे रोगियों के लिए, ऐसे लोगों के लिए करेला बहुत ही दोस्तों फायदेमंद है। सुबह 10 एम एल से शुरू करके 25 एम एल तक आप इसका जूस दोस्तों पी सकते हो। पानी का मात्रा थोड़ा बढ़ा दें, इससे 10 एम एल ले लें और पानी आप इसमें इंटू टेन टाइम्स कर लें या 20 टाइम्स भी कर लें और धीरे धीरे करके दोस्तों पियो और सात दिन से इक्कीस दिन के अंदर आपका पाचन क्रिया जो है वो सुधर जाएगी, जिससे आपकी भूख बढ़ेगी, आपके शरीर में ग्लेज आएगी, स्किन इससे बहुत चमकदार दोस्तों बन जाती है। विंटर में आप अप्लाई करके भी देख सकते हो गाजर और करेले का जूस को एक साथ में सेवन करके। त्वचा के रोग में दोस्तों ये तो मैं पहले ही बताया कि बहुत ही दोस्तों लाभकारी है। करेले में मौजूद बिटर्स और एल्केलाइट तत्व रक्त शोधक का काम करता है दोस्तों। करेले की सब्जी खाने और मिक्सी में पीस कर बना लेप रात में सोते समय हाथ पैर पर लगाने से फोड़े फुंसी और त्वचा रोग खत्म हो जाता है। इवन अब जिनके पीठ वगैरह में भी फोड़े फुंसी निकलते हैं, वो पीठ में भी दोस्तों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दांत, खाज, खुजली और सिरोसिस जैसे त्वचा रोग भी करेले की रस में नींबू का रस मिलाकर अगर पीते हो उससे भी दोस्तों लाभ होती है। अगर इसका रस को आप डायरेक्टली आप वो स्किन में लगाते हो तब भी दोस्तों बहुत ज़बरदस्त दोस्तों फायदा होता है। सोरियासिस याद रखिए, सोरियासिस में इसकी लेप आप दे सकते हो और इससे आपको दोस्तों फायदा होगा। लॉन्ग टर्म में थोड़ा लंबे समय के लिए इसका इस्तेमाल दोस्तों करना होता है और उसका धीरे धीरे आपको फायदा मिलते जाएगा। पेट में जिन्हें कुर्मी का दोष रहता है, कीड़े जिनको रहते हैं, छोटे बच्चे खास करके उनको ऐसा प्रॉब्लम रहती है और बड़ों को भी रहती है, वो प्रॉब्लम तो परमानेंटली दोस्तों सॉल्व हो जाता है। और ख़ास करके पेट जिनका हमेशा खराब रहता है, अगर वो एक लिमिटेड मात्रा में five to ten ten M L तक का सेवन करते हैं लगातार, तो ये प्रॉब्लम भी दोस्तों सॉल्व हो जाएगा। जोड़ों में जिनको दर्द रहता है दोस्तों, जोड़ों में जिन्हें दर्द रहती है, जोड़ों में सूजन रहती है और आर्थराइटिस के जो रोगी हैं, थोड़े थोड़े मात्रा में आपको karela दिन के समय में दोस्तों सेवन करनी चाहिए। याद रखें, कभी भी रात में करेले का जूस या karela नहीं खानी चाहिए, इससे पित्ताधिक होगा और आपका ब्लड प्रेशर वगैरह बढ़ने का दोस्तों खतरा बढ़ जाता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों इसको जीवन में अप्लाई करें और इसका फायदा दोस्तों होगा। वो सारी बातों पे ना पड़ें, जैसे मैं कई यूट्यूब वीडियो में देखता हूँ, कोई बोलता है कि आपके करेले को मिक्सी में ग्राइंडिंग करके पैर के नीचे रख लेने से आपका DIABETES ठीक हो जाएगा। इस तरीके के बातों से दोस्तों दूर रहिए। हाँ, पैर के लिए फायदा हो सकता है, एक लेवल तक थोड़ा बहुत वो खून में zero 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 point one percent भी उसका भाग मिल सकता है, मगर उससे आपका DIABETES ठीक हो जाएगा या फिर आप इंसुलिन से बच जाओगे, इस तरीके का अफवाह पे भी ध्यान ना दें। प्रैक्टिकल होइए, जीवन में मैजिकल चेंजेस पे ना जाके एक सिस्टमेटिक चेंजेस के ऊपर आप भरोसा करें, जिससे लगातार आप प्रयास करो। आप जितना मैजिकल रिजल्ट उम्मीद करोगे उतना आप एक्सप्लॉइट होगे दोस्तों। ये बात को मैं रिपीट कर रहा हूं, मैजिकली अगर आप सोचने लगोगे तो आप एक्सप्लॉइटेड होना तय है।
आप लुटे जाओगे। इसलिए सिस्टमेटिक होइए, प्रयास करिए और अपने आप को एक रूटीन भरा लाइफ दीजिए जिससे आपसे बीमारी दोस्तों दूर होगा। और इसी बात के साथ मैं आपका दोस्त, आपका हमसफ़र यहीं पे रुकता हूँ। आपको कुछ और नई जानकारी के साथ फिर एक एपिसोड लेके आऊँगा। तब तक दोस्तों आप मुझे विदा दें। और जो हम लोग ACUPRESSURE का भी ट्रेनिंग प्रोग्राम रखे हैं, एडवांस ट्रेनिंग प्रोग्राम बाईस, तेईस, चौबीस फरवरी, उसको भी ज्वाइन करिए। और जो लोग ज्वाइन कर चुके हो, रजिस्ट्रेशन कर चुके हो, मैं उनको ढेर सारे शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं कि अपने जीवन में मेडिकल फील्ड में आइए, इसमें काम करिए। और जिनकी इच्छा है वो अपनी अपनी क्लिनिक भी आगे अपनी बनाइए अलग अलग शहर में, चाहे देश में आप रहो या विदेश में रहो। लोगों के लिए आप कुछ ना कुछ प्रयास करते रहिए, समाज के लिए कुछ देने को प्रयास करिए। इससे आपका जीवन भी थोड़ा दोस्तों सुख और शांति भरा होगा और आप बीमारी से भी दोस्तों दूर रहोगे। इसके साथ साथ नया साल आ रहा है, एक प्रण लीजिए, एक प्रतिज्ञा करिए कि मैं एक पौधा जरूर दोस्तों लगाऊंगा। और जो लोग दो लगाते हो, ऐसे प्रयास करते हो, प्लीज कमेंट बॉक्स में आके डालिए कि हाँ हमने एक पौधा लगाया आज, तो वो दूसरे को भी मोटिवेटेड मोटिवेट करेगा। आप मुझे व्हाट्सअप करते हो, मगर आप इसको इसका यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में डालिए कि हाँ हमने ऐसे प्रयास किए एंड इससे हमें बड़ी सुख और शांति मिल रही है। दोस्तों आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। नया साल आपके लिए बहुत अच्छा हो, अच्छी सेहत आपको मिले, उसके साथ साथ नई जिंदगी जीने के लिए आपको एक इच्छा शक्ति आपके अंदर आए और जो मैं मोटिवेट करने की कोशिश करता हूं दोस्तों वो आपके काम में आए। इसी बात के साथ रहता हूं। जय हिंद, जय भारत।